हाँ जी, <clears throat> गुड आफ्टरनून। आज फिर एक नया चैप्टर रिवीजन, और सर नाम क्या है? नाम है उसका इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट या फिर इंटरनेशनल कैपिटल बजटिंग। इतना छोटा चैप्टर है कि वो चैप्टर ही अपने आप में एक रिवीजन है, फिर भी बच्चों की फरमाइश थी कि सर नहीं सर प्लीज़ वो भी करवा दीजिए, और एक चैप्टर है म्यूचुअल फंड वो भी करवा दीजिए। तो ठीक है, आज ही मुझे ऐसा लगता है आज ही दोनों चैप्टर आ जाएंगे। अ, कुछ बच्चे इसको फॉरेक्स में पढ़ते हैं, कुछ बच्चे सेपरेट भी पढ़ते हैं, क्योंकि हमारे स्टडी मैट में सेपरेट है, अलग है, तो अलग ही डिस्कशन कर देते हैं। Sir basically international financial management में हम लोगों को क्या पढ़ना है? हमें दो चीज़ें पढ़ना है, एक तो capital budgeting, international capital budgeting बोल सकते हैं, या इंटरनेशनल प्रोजेक्ट अप्रेजल बोल सकते हैं, जो बोलना है बोलो। सर इसमें करना क्या होता है? इसमें कुछ नहीं करना होता। कैपिटल बजटिंग में होता क्या था, सीए इंटर में पढ़ा होगा और अब तो फाइनल में भी। इसमें होता क्या था? इसमें सर होता ये था कैपिटल बजटिंग में कि हमें प्रोजेक्ट, अ, में पैसा लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए, ये डिसाइड करना। इसमें क्या करना है? इसमें भी वही करना है कि प्रोजेक्ट में पैसा लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए, पर वो इंडिया की बात नहीं है, आउटसाइड इंडिया, मतलब फॉरेन कंट्री। मैं इंडिया की बात नहीं करूंगा, कुछ भी हो सकता है, वो तो यूएस जापान हो सकता है। तो सर हमें यहाँ ये डिसाइड करना है कि हमें मान लो इंडिया है तो इंडिया के बाहर पैसा लगाना चाहिए कि नहीं लगाना। तो ठीक है ना सर, एनपीवी निकालना, हाँ एनपीवी निकालना होता है। बस खास बात याद रखना कि यार प्रोजेक्ट हम बाहर लगा रहे हैं, मान लो यूएस में पैसा लगा रहे हैं, यूएस में, तो सर डॉलर में पैसा आएगा, पैसा भी डॉलर में लगेगा, आएगा भी डॉलर में। तो अब प्रॉब्लम क्या है कि एनपीवी कैसे निकाले? सर तो सीधा है ना यार, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट मालूम है, कैश इनफ्लो या सीएफएटी मालूम है, cash flow after tax, discounting करते, एनपीवी निकालते, खत्म करते कहानी। नहीं ना बेटे, प्रॉब्लम बस इतनी है कि ये जो डॉलर में आएगा पैसा, यस सर, यार ये तो एक साल बाद आएगा, दो साल बाद आएगा, तीन साल बाद आएगा, तो ठीक है सर डिस्काउंटिंग कर लेंगे। बात डिस्काउंटिंग की भी नहीं है, बात यह है कि जब पैसा लगेगा उस समय डॉलर का रेट अलग हो सकता है, और जब पैसा आएगा डॉलर का रेट अलग हो सकता है। मतलब सर और एक रिस्क है ना, यस एक्सचेंज रेट, उसका क्या करेंगे? तो बस यही हमको सीखना, बस और कुछ नहीं है। और दूसरा टॉपिक इसमें मुझे पढ़ाना एडीआर जीडीआर वगैरह क्या होता है, अ, क्या होता है वो हमारे काम का नहीं है, क्वेश्चन कैसे करने हैं, क्वेश्चन कैसे आते हैं वो काम का है। स्टार्ट करें।
तो सर बिना टाइम खराब करें हम स्टार्ट करते, वैसे भी आप लोगों के पास टाइम बहुत कम है। तो इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट नाम है, उसमें हमें दो टॉपिक पढ़ना है, इंटरनेशनल कैपिटल बजटिंग और एडीआर जीडीआर वगैरह। सर इंटरनेशनल कैपिटल बजटिंग क्या है? कुछ नहीं है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट प्रपोजल है और कहाँ करने वाले हो? फॉरेन कंट्री में करने वाले हो। और डिसीजन कैसे लेना है? एनपीवी निकालना, एनपीवी के बेसिस पे डिसीजन। क्यों ना एक एग्जाम्पल के थ्रू बात करें। यस, एग्जाम्पल करना जरूरी है, एग्जाम्पल से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अच्छा एग्जाम्पल, बोले कोई इंडियन कंपनी है और यूएस में प्रोजेक्ट लगना, लगाना चाहती है डॉलर दस लाख। इंडियन कंपनी है, प्रोजेक्ट कहाँ करना है? यूएस में। ठीक है सर, अब ध्यान से समझना क्योंकि ये कॉन्सेप्ट है, ये क्रक्स है। ठीक है, और मैं जीरो जीरो हटा के बात करता हूँ, ये जीरो जीरो से बहुत समस्या है। तो sir one thousand dollar cost of project हो गया और हमारा अनुमान है कि तीन साल प्रोजेक्ट चलेगा। और ये भी लगा लिया कि यार वहाँ से हमें सी एफ ए टी बोलूँगा चलेगा ना? हाँ सर, कैश इनफ्लो भी बोल दोगे तो भी चलेगा, कैश फ्लो आफ्टर टैक्स बोलते हैं। फर्स्ट ईयर में आएगा dollar three hundred, second year में आएगा dollar five hundred, third year में आएगा डॉलर सिक्स हंड्रेड। तो सर आपको एनपीवी निकालना है। अब सुनना ध्यान से, तो सर पैसा कितना लग रहा है भाई? एक हजार डॉलर मुझे लगाना है तो मुझे खरीदना तो पड़ेगा डॉलर्स। यस, आज का रेट क्या? तो स्पॉट रेट दिया रहेगा क्वेश्चन में और स्पॉट रेट दिया है सेवेंटी फाइव थाउजेंड, तो वन थाउजेंड डॉलर लगाना है। आज का रेट तो हमको पता रहेगा, तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपया लगेगा आज। ठीक है सर, सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपया लाओगे कहाँ से? रुपया सर हम किसी शेयर होल्डर से उधार, अ, पैसा ले लेंगे सिक्सटीन परसेंट के हिसाब से, इसको बोलते हैं रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंटिंग रेट। मेरे ख्याल से समझाने की जरूरत नहीं, आपको पता आर ए डी आर क्या होता है। It means ये जो इन्वेस्टर है ये कंपनी को पैसा देके, लेकिन रिस्क के हिसाब से इनका रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न रहेगा। उन्होंने कहा भाई हमको सिक्सटीन परसेंट चाहिए चाहिए क्योंकि रिस्क है तो रिस्क के हिसाब से हमको रिटर्न भी चाहिए। हमें क्या करना है? हमें एनपीवी नहीं। अब एनपीवी निकालने के दो तरीके हैं, अब सुनना ध्यान से। एक है फॉरेन करेंसी अप्रोच, एक है domestic currency approach. Sir domestic currency approach क्या होता है? अगर आप होते तो एनपीवी दो, दोनों से एक ही आंसर आता, तो चिंता वाली बात नहीं है। पर एग्जाम में कैसे करना वो मैं आपको, जो आपको आसान लगेगा, पर हालाँकि एग्जाम में लिखा रहता है कि आपको किस अप्रोच से करना है। तो पहला तरीका ये है कि जो डॉलर आ रहा है क्यों ना उसको हम कन्वर्ट कर ले होम करेंसी में, होम करेंसी अप्रोच। और होम करेंसी मतलब रुपीस में कन्वर्ट कर ले और रुपीस में कन्वर्ट करके 16% से डिस्काउंटिंग कर लेते हैं और एनपीवी निकाल लेते हैं। पहला तरीका ये है। तो सर उसके लिए हमें किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी? हमें एक साल बाद का रेट क्या होगा, दो साल बाद का रेट क्या होगा और तीन साल बाद का रेट क्या होगा, काश क्वेश्चन में दे दे, जनरली नहीं देता। तो फिर फॉरेक्स में हमने दो किया था, एक किया था इंटरेस्ट रेट पैरिटी, जिसमें हम अनुमान लगाते थे कि एक साल बाद क्या होगा रेट ऑफ इंटरेस्ट के हिसाब से आईआरपी। दूसरा इन्फ्लेशन रेट के हिसाब से हम अनुमान लगाते थे कि रेट क्या होगा। यही दो तरीके, दो तरीके लगा, तीसरा तरीका नहीं है। या तो बोल दे कितना अप्रिशिएट होगा। तो पहले हम किससे करेंगे सर? पहले हम करेंगे होम करेंसी अप्रोच से। Home currency approach, home currency approach क्या होता है? फॉरेन करेंसी को कन्वर्ट करेंगे होम करेंसी। सर तो हमें क्या निकालना पड़ेगा? हमें निकालना पड़ेगा एक साल बाद का रेट, दो साल बाद का रेट और तीन साल बाद का रेट। आईआरपी किया है क्या सर? याद नहीं है। आज का रेट कितना है? 75। फॉर्मूला बनाया था one plus R, one plus R. मेरा कहना है कि थोड़ा बहुत आईआरपी की सर, मतलब, मतलब यूएसए वाले रेट ऊपर, यहाँ अगर रुपीस है तो ऊपर रुपीस वाला रेट आता था। आईआरपी से फॉरवर्ड रेट यार इतना तो किया होगा क्योंकि वो बहुत बड़ा टॉपिक है फॉरेक्स। तो सर यहाँ रेट किसका आता है? रुपीस का, और यहाँ किसका आता है? डॉलर का। और फटाफट से हम काम ठीक देखें डोमेस्टिक करेंसी अप्रोच में आप फॉरेन करेंसी कैश फ्लो को कन्वर्ट करते हैं डोमेस्टिक करेंसी में और एनपीवी निकालते हैं। और हमें इसके लिए चाहिए फॉरवर्ड रेट या फ्यूचर का रेट, और उन्होंने निकाला है पहले साल का रेट। याद रखना एक चीज, यहाँ रुपीस है तो ऊपर भी रुपीस ही होगा, मतलब यहाँ रेट रुपीस का आएगा। सर ये तो रटवा रहे हो, अभी टाइम भी नहीं कुछ और लॉजिक में करवा चुका हूँ। तो पहले साल का रेट आ गया 77.94 और फिर इसी को वापस यहाँ लिख दिया, फिर आ गया 81 और फिर आ गया 84.18। अब कुछ बचा ही नहीं क्वेश्चन में। अब क्वेश्चन का टेबल ऐसे बनाने की कोशिश करो, क्यों? क्योंकि अधिक 99% क्वेश्चन आईसीएआई ने ऐसे ही बनाया है। तो कैश फ्लो डॉलर में मालूम है हमको 300 500 कन्वर्ट कर दिया तो रुपीस आ गया, और 16% से डिस्काउंटिंग कर दिया तो पीवीसीआई आ गया और फिर एनपीवी आ गया। सिंपल है, 76। ठीक है सर, मजा आया। एक तो ये तरीका एग्जाम में आता है, आता है, ये मत समझना कि नहीं आता।
सर दूसरा तरीका क्या होगा? दूसरा तरीका भी बता दीजिए सर। दूसरा तरीका है कि फॉरेन करेंसी को ही डिस्काउंटिंग कर दिया जाए। सर 16% से क्या? नहीं, 16 से नहीं, कुछ और से। सर ये कैसे होगा, ये भी समझा। Actually RDR, NDR, nominal discounting rate, real discounting rate ऐसा कुछ पढ़ा होगा, पर नहीं भी पढ़ा तो मैं आपको सीधी सीधी बात ये बताओ, यहाँ रिस्क फ्री रेट क्या है इंडिया में? सर 6%, और यूएस में कितना है? सर 2%। तो भाई साहब जहाँ रिस्क फ्री है 6, डिस्काउंटिंग रेट कितना है? सर डिस्काउंटिंग रेट है 16। जहाँ रिस्क फ्री कम है वहाँ डिस्काउंटिंग रेट भी तो कम ही होना चाहिए ना यार। आप रिस्क फ्री से कंपैरिजन तो करो। इनका वैसे रिस्क फ्री पे रेट कितना है? 6, और इनका कितना है? 16। सोचो थोड़ा सा यार, ये एक्स्ट्रा मांग रहे हैं ना, क्यों? क्योंकि रिस्क की वजह से। तो यहाँ भी एक्स्ट्रा मिलेगा, पर यहाँ एक्स्ट्रा मिला 6 के ऊपर, यहाँ एक्स्ट्रा कितना होना चाहिए? 2 के ऊपर। यार कंपेरेबल करो ना आप। तो मैं कर क्या रहा हूं, मैं कह रहा हूं यार इसमें से पहले रिस्क फ्री वाला निकाल देते हैं, मतलब इंडिया का रिस्क फ्री निकाल देते हैं और यूएस का रिस्क फ्री ऐड कर देते हैं। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, बहुत ज्यादा दिमाग मत चलाओ कॉन्सेप्ट में, नहीं तो बहुत मतलब फॉर्मूला है। हाँ आप ऐसा फॉर्मूला समझ लीजिए, मतलब सर जैसे रेट है 1.16, इसमें से रिस्क फ्री हटाना है डिवाइडेड बाय 1.0 और यूएस वाला ऐड कर देना 1.0। सर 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 हाँ सर 1.06 ऐसे थोड़ी ना हटता है, 16 माइनस 6 कर दो ना। नहीं बेटे नहीं नहीं, फैक्टर डिवाइडेड बाय फैक्टर, ऐसा मैंने कहीं करवाया था, फैक्टर इंटू फैक्टर होता है, शायद मैंने फॉरेक्स में ही करवाया था, पर नहीं भी करवाया, मतलब किस नहीं भी पढ़ा है ना आपने मुझसे फॉरेक्स, तो भी दिक्कत की बात नहीं है। ऐसे हटाने का ये तरीका है, डिवाइड कर दिया 1.06 से यहाँ का रिस्क और इंटू कर दिया 1.02 से, तो अब डिस्काउंटिंग रेट कहाँ का आएगा, अब यहाँ का आ जाएगा। मैं इक्विवेलेंट करने की कोशिश कर रहा हूँ और अब इसको मैं डिस्काउंटिंग कर दूंगा, ठीक। This is foreign currency. एक बार देखिए क्या किया मैंने। In foreign currency approach foreign cash flow are discounted at RADR of that country, ठीक है। तो मैंने आर ए डी आर, यूएस का आर ए डी आर निकाला, इंडिया वाले को हटाया रिस्क फ्री को और यूएस वाले को ऐड कर दिया, तो आंसर आ गया 11.62%। और फिर हमने क्या किया, हमने 11.62% से हमने क्या किया, एनपीवी निकाल ली। पर ये एनपीवी किस में आया, डॉलर में, और हमको इसको रुपीस में दिखाना होगा। हालांकि बात खत्म हो गई, प्रोजेक्ट एक्सेप्ट, पर रुपीस में दिखा दो भाई, क्या दिक्कत है। और रुपीस में दिखाया और मैंने कहा आंसर लगभग एक ही आएगा, आंसर एक।
सर एग्जाम में क्या दिया रहेगा, किस अप्रोच से करना है और सर ना दिया हो तो फिर एक नोट लिखकर जो चाहे उस अप्रोच से कर लेना, जो आपको ज़्यादा आसान लगता। मुझे तो ये वाला ज़्यादा इजी लगा तो मैं इससे, ठीक है, खत्म। वाह सर, चलो क्वेश्चन बनाए। सर क्वेश्चन नंबर वन, बेटे क्वेश्चन नंबर वन मैं नहीं करवा रहा हूँ, बहुत ही ईजी है, मैं सिर्फ वो क्वेश्चन करवाऊंगा उसमें कुछ बात होगी, अलग बात। तो क्वेश्चन नंबर टू ले रहे हैं। क्वेश्चन नंबर टू एग्जाम में आया भी हुआ था जनवरी 2021 में। लिखा एक्स लिमिटेड इंडियन कंपनी, ठीक है, कहाँ पैसा लगा रहे हो? अमेरिका में, लैटिन अमेरिका, डॉलर 165 लैक्स डॉलर में। प्रोजेक्ट का लाइफ है पाँच साल, अभी रेट दिया है 72, और जितना भी इन्वेस्टमेंट वो तो डॉलर में लगेगा, वो तो पता है ना यार, यूएस में लगा रहे तो डॉलर में ही लगेगा। और dollar and risk free rate दिया है तो आप भी जानते हो क्यों दिया है, ये डॉलर का ये दिया है, ये इंडिया का। और एक्सपेक्टेड कैश फ्लो दे दिया है। Require rate of return 14%, तो सर ये आर ए डी आर है, सर ये कहाँ का दिया बेटे? अगर कहीं भी कुछ भी ना लिखा हो तो मान ला, मानना आप जहां से हो वहां का ये डिस्काउंटिंग रेट है। जैसे पिछले क्वेश्चन में 16% था ना यार, हाँ सर समझ में आ गया वैसे ही। तो सर इसको हमको यूएस का डिस्काउंटिंग रेट बनाना पड़ेगा अगर आप फॉरेन करेंसी अप्रोच से क्वेश्चन बना। वायबिलिटी ऑफ प्रोजेक्ट बोल रहा है फॉरेन करेंसी अप्रोच से, वही तो बोल रहा है सर, ठीक है। और सर बोल रहा है कि what will be the impact of अगर विथ होल्डिंग टैक्स हो, वो मैं बाद में समझा रहा हूँ, पहले काम करें, सिंपल है। कौन सी अप्रोच से करना है? फॉरेन करेंसी। तो 1.14 में से हटाओ इंडिया वाला रिस्क फ्री, इंडिया वाला रिस्क फ्री, इंडिया वाला रिस्क फ्री, डिवाइडेड बाय 1.2 और यूएस वाला ऐड कर दो इंटू 1.0। तो हमें डिस्काउंटिंग करना 9.9%। फॉरेन करेंसी अप्रोच है तो यही करेंगे, पूरा डॉलर लिख देंगे और 9.9% से मल्टीप्लाई कर देंगे, ये आंसर आ गया है दिस। और याद रखना कि उसको आपको रुपीस में कन्वर्ट करना ये भूल सकते हो आप, प्रोजेक्ट शुड बी एक्सेप्ट। अब क्वेश्चन है कि यार विथ होल्डिंग टैक्स दिया है तो क्या करेंगे? विथ होल्डिंग टैक्स का मतलब जब भी फॉरेन में पैसा लगा रहे हैं और वहां से पैसा लेकर आ रहे हो आप प्रॉफिट, तो टैक्स लग जाता है, जिसको बोलते हैं टीडीएस मान के चलो, और कोई अभी बहुत ज़्यादा डिटेल में समझना भी नहीं, टीडीएस।
मतलब जो भी पैसा आएगा उसमें टीडीएस, it means यार ये जो पहले साल आएगा इसमें टीडीएस कट के आएगा, दूसरे साल आएगा टीडीएस कट के आएगा, तीसरे साल आएगा टीडीएस कट के आएगा, टेन परसेंट कट के आएगा। अगर बोले टेन परसेंट कट के आता है तो कैसे काम करेंगे? वैसे करना ऐसे चाहिए था कि हर एक का टेन टेन परसेंट माइनस कर देते और फिर पीवीसीआई निकालते, पर आईसीएआई कहता है यार इसमें से टेन परसेंट माइनस कर दो, या तो सीधा इसी में से टेन परसेंट माइनस कर दीजिए, बात एक ही है, बात भी सही है। तो सीधा सीधा काम हो गया। और विथ होल्डिंग टैक्स जो आया था ना पीवीसीआई, उसी में से सीधा टेन परसेंट माइनस कर दिया, पीवीसीआई या पी एनपीवी नेगेटिव आया, प्रोजेक्ट should be rejected. तो विथ होल्डिंग टैक्स की वजह से इतना फर्क पड़ता है। चले अब थोड़े अच्छे क्वेश्चन करवाओगे सर? यस, अब आ गए बेहतरीन क्वेश्चन आपके साथ। सीधा मैं पहुँच गया क्वेश्चन नंबर फोर पे। ध्यान से पढ़ना पड़ेगा, अच्छे क्वेश्चन करवा रहा हूँ बेटे, ऐसा नहीं है कि, अ, बेकार बेकार सब क्वेश्चन जितने भी आज की क्लास में करवाऊँगा ना, सारे क्वेश्चंस ऐसे रहेंगे जिसके आने की उम्मीद है। तो लिखा X Y limited engaged in large retail business in India. भाई साहब इंडिया में बिजनेस है, ठीक है, और कहाँ पैसा लगाना चाहते हो आप? जाना चाहते हो Africa. Wow. Exchange rate of the currency of propose volatile है बोलता है, ठीक है। इन्फ्लेशन रेट दिया है, इन्फ्लेशन रेट फोर्टी परसेंट कहाँ का दिया? अफ्रीका का फोर्टी परसेंट, और इंडिया का कितना दिया है? Ten percent. Forty percent inflation rate, inflation rate दिया चाहे इंटरेस्ट रेट दिया, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो management of X Y expect that rate likely to continue for the foreseeable future, ठीक है। Estimated projected cash flow in real term, याद रखना this is real cash flow. दो कैश फ्लो होते हैं, एक रियल कैश फ्लो होता है, एक है nominal cash. Real cash flow का मतलब यार कैलकुलेटर जो है आज इसका रेट है दो सौ रुपये, टू हंड्रेड। तो मैं जब अनुमान लगा रहा हूँ कि फ्यूचर में कितने का सेल्स होगा तो मैंने इसका प्राइस टू हंड्रेड ही लिया है। This is real आज के हिसाब से, आज के परचेसिंग पावर के हिसाब से। पर सच्चाई ये है कि कैलकुलेटर आज टू हंड्रेड का है और मैं कह रहा हूँ एक साल बाद टू हंड्रेड का थोड़ी ना बिकेगा, वो तो महँगाई भी तो होगी ना यार। अगर इन्फ्लेशन है तो इन्फ्लेशन को आपको कंसिडर करना चाहिए। रियल का मतलब अभी इन्फ्लेशन नहीं जोड़ा है तो इन्फ्लेशन जोड़ देंगे। आज कैलकुलेटर टू हंड्रेड का है, दस परसेंट महँगा हो जाएगा तो एक साल बाद दो सौ बीस, और फिर उससे और दस परसेंट महँगा हो जाएगा तो फिर सोचेंगे क्या करना है, ठीक है। रियल का मतलब, रियल का मतलब सर विदाउट इन्फ्लेशन, और नॉमिनल का मतलब विथ इन्फ्लेशन।
तो ये जो कैश फ्लो दिया है, रियल कैश फ्लो दिया इंडिया में और अफ्रीकन कंट्री में for the first three years, पहले तीन साल का रियल कैश फ्लो जो। तो सर इसको हमें क्या नॉमिनल में कन्वर्ट करना चाहिए? अगर रियल दिया तो नॉमिनल में कन्वर्ट करना चाहिए, पर देखते क्वेश्चन क्या बोलेगा। मैंने आपको करवाया हूँ ये कॉन्सेप्ट, रियल कैश फ्लो को रियल डिस्काउंटिंग रेट से और नॉमिनल कैश, और मैंने क्या करवाया हूँ सीए इंटर में हर एक बच्चे ने किया हुआ है, ठीक है। इसका क्या करेंगे बाद में समझाऊँगा। X Y limited assume that three year nominal cash flow, बोले तीन साल बाद जो नॉमिनल कैश फ्लो है, बोले रियल से काम मत करना, जो नॉमिनल कैश फ्लो है तीन साल तक तो ये रहेगा और थर्ड ईयर में जो नॉमिनल कैश फ्लो आएगा वो आपका परपेचुअल आएगा। ये भी समस्या है। कॉर्पोरेट वैल्यूएशन में हमने वैल्यू ऑफ फर्म पढ़ा था थर्ड ईयर में, वैल्यू ऑफ फर्म और स्टेज टू पता नहीं याद, ठीक। It evaluate all investment, और बोल भी दिया कि भाई साहब आप नॉमिनल कैश फ्लो को यूज करोगे जब डिस्काउंटिंग करोगे, और नो, और यूज क्या करोगे, नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट, मतलब डिस्काउंटिंग रेट भी रियल वाला नहीं चाहिए, उसमें इन्फ्लेशन भी ऐड होगा, ठीक है। काम की चीज एक्सचेंज रेट, एक्सचेंज रेट थोड़ा उल्टा दिया है, African rand six to rupees one, मतलब sir F A F A F R लिख दूं क्या पर रुपीज, ये वाला रेट दिया हुआ। You are required to calculate the NPV, और कुछ लिखा है नीचे और कर गया, बोले अफ्रीकन रैंड कैश फ्लो को आप कन्वर्ट कर देना रुपीस में। बताओ कौन सी अप्रोच से मांग रहा है क्वेश्चन, डोमेस्ट होम करेंसी अप्रोच या फॉरेन? सर होम करेंसी अप्रोच बोल तो रहा है कि अफ्रीकन रैंड जो आएगा उसको रुपीस में कर, और कैश फ्लो को जो डिस्काउंटिंग करना है बोल रहा है हाई रिस्क है, इसलिए डिस्काउंटिंग ट्वेंटी मतलब सर इसमें इन्फ्लेशन जुड़ गया है, यस, मतलब सर ये nominal discounting rate, yes, ignore taxation, और ट्वेंटी परसेंट के हिसाब से फैक्टर भी दिया हुआ, तो हमको ज्यादा सोचने की बात है। अभी एक काम भर बचा, ये जो कैश फ्लो है सर, ये पैसा कहाँ से जा रहा है? इंडिया से, इंडिया से, इंडिया से, इंडिया से एक साथ जा रहा है और थोड़ा थोड़ा करके जा रहा है। और सर पैसा कहाँ? अफ्रीकन रैंड, यहां से भी पैसा जा रहा है, मतलब सर दो दो जगह से पैसा जा रहा है, या आएगा आएगा आएगा। अभी क्या करना है, सबसे पहले रियल कैश फ्लो को हमको कन्वर्ट करना पड़ेगा नॉमिनल कैश फ्लो में। सर वो कैसे होगा सोच के बताओ ना। कैलकुलेटर का कीमत, बेटे बस ध्यान से सुनना, मैंने सोचा कि तीन साल में कैलकुलेटर बेचूंगा, कितने कितने का, पहले साल फिफ्टी, दूसरे साल फिफ्टी, तीसरे साल फिफ्टी, ये रियल है, रियल।
अब यार मुझे इन्फ्लेशन जोड़ना है, इसमें दस परसेंट बढ़ाऊंगा, yes sir, fifty plus ten percent, sir fifty five, दस परसेंट का इन्फ्लेशन है मान लो। अब दूसरे साल जो कैलकुलेटर का प्राइस है वो फिफ्टी नहीं रहेगा, फिफ्टी मतलब ये दूसरे साल का तो मैंने ले लिया था रियल फर्स्ट ईयर सेकंड, इसमें फिफ्टी जोड़ना, fifty plus ten percent plus ten percent. मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि दूसरे साल कैलकुलेटर का प्राइस आएगा साठ रुपये पचास पैसे। बच्चों को इसमें प्रॉब्लम होती है, प्रॉब्लम क्या होती है समझा रहा हूँ। मैं कहता हूँ यार पहले साल का जो कैश फ्लो है, इन्फ्लेशन देखो इंडिया में कितना है सर, टेन परसेंट, तो इसको टेन परसेंट से बढ़ाएंगे फिफ्टीन हंड्रेड को, fifteen hundred plus ten percent तो वन सिक्स फाइव जीरो, और टू थाउजेंड को two thousand plus ten percent, बच्चे सिर्फ यहाँ ट्वेंटी टू हंड्रेड लिख देंगे, गलत हो जाएगा, अटेम्प्ट रुक जाएगा। प्लीज it means मैं कह रहा हूँ two thousand plus ten percent plus ten percent two four two zero है। और यहाँ क्योंकि ये बच्चे का कहना चाहिए थर्ड ईयर का, ये बेटे इसके लिए अच्छी खासी नॉलेज चाहिए आपको, रियल नॉमिनल बहुत सारे एग्जाम्पल चाहिए, पर मैं समझाने की कोशिश किया है ये आज के हिसाब से, मतलब इसमें दो बार इन्फ्लेशन ऐड होगा, ये भी आज के हिसाब से, मतलब सर इसमें तीन बार इन्फ्लेशन है, ठीक है। पहला काम क्या होगा, सोचे थोड़ा सा, यस सर, तो सबसे पहले एक काम करते हैं, इसको बाद में लिखना, कभी भी कोशिश क्या करना, प्रेजेंटेशन ऐसे करना, क्योंकि यार ये सब जुड़ने वाला है, तो सबसे पहले इसका काम तमाम करना। अफ्रीकन रेंट जो टेबल बनेगा पहले इसका, इसमें इन्फ्लेशन ऐड कर देना, इसमें, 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 यहाँ फोर्टी परसेंट, यहाँ दो बार फोर्टी परसेंट, यहाँ तीन बार फोर्टी परसेंट इन्फ्लेशन ऐड कर दिया। और फिर इसको कन्वर्ट भी कर लेना। कन्वर्ट के लिए सर एक्सचेंज रेट, ये भगवान, एक्सचेंज रेट निकालना पड़ेगा, और कौन सी मेथड से, परचेसिंग पावर पैरिटी निकाल लेंगे सर। एक्सचेंज रेट निकाल के फिर इसको कन्वर्ट कर लेंगे किसमें, रुपीस में, और इससे ये वाला रुपीस भी ये लिखोगे और इसमें भी इन्फ्लेशन ऐड करके लिखोगे, और फिर दोनों को मर्ज कर लेंगे और डिस्काउंटिंग कर लेंगे। ठीक, एक बार देखें हमने क्या किया। सबसे पहला काम किया मैंने, बहुत प्यार से क्वेश्चन किया, मैंने कहा यार सबसे पहले इंडियन कैश फ्लो में इन्फ्लेशन ऐड कर देते, इन्फ्लेशन ऐड, इन्फ्लेशन ऐड। फिर अफ्रीकन कैश फ्लो में क्योंकि वहाँ इन्फ्लेशन का रेट है फोर्टी परसेंट, तो वो भी मैंने यहाँ कंसिडर कर लिया। अब मेरे पास जो कैश फ्लो आया वो कौन सा कैश फ्लो आ गया, नॉमिनल कैश फ्लो। अब नॉमिनल कैश फ्लो के बाद क्या किए सर, अब और एक चीज लगेगी, और क्या लगेगी हमको, एक्सचेंज रेट, और किसके हिसाब से, परचेसिंग पावर पैरिटी। और रेट क्या दिया है सर, रेट दिया अफ्रीकन रैंड पर पीस। तो सर ये अफ्रीकन करेंसी है, यस। अगर ये अफ्रीकन है तो ऊपर भी अफ्रीका का इन्फ्लेशन रेट आएगा।
एक रूल्स मान के चलो, यहाँ अगर रुपीस होता तो ऊपर रुपीस का, यहाँ अफ्रीकन है तो ऊपर अफ्रीका, बस फिर ये निकाल लिया हमने। अब हम पूरी तरह से तैयार हो चुके हैं एनपीवी निकालने के लिए। तो सर कैसे निकाल रहे हैं? सबसे पहला काम है आप African cash flow, nominal cash flow लिख लीजिए जो आपने निकाला है। लिख लिया सर, ये वाला ना जो निकाला है, हाँ बेटे यही वाला लिख लिया सर। उसके बाद उसका एक्सचेंज रेट दिया, याद रखना रेट किसका दिया है, रुपीस का, और ये अफ्रीकन का। सर डिवाइड होगा, यस, डिवाइड किया तो कैश फ्लो किसमें आ गया, ये रुपीस में आ गया। और उसके बाद कैश फ्लो इंडिया का भी लिख दिया मैंने, ये टू फोर टू जीरो है, ठीक कर लेना इसको। और इन सबको क्या कर दिया मैंने, मर्ज। अभी भी एक काम बाकी है, और उसने बोला है कि जो थर्ड ईयर का कैश फ्लो है ये परपेचुअल आएगा, तो हमें वैल्यू या कैश फ्लो निकालना पड़ेगा या टर्मिनल वैल्यू निकालना पड़ेगा थर्ड ईयर का, वो हमने निकाला है। ग्रोथ है नहीं, सीधा ट्वेंटी परसेंट तो ये आ गया। और इसको मल्टीप्लाई किससे, ये थर्ड ईयर का निकला, मल्टीप्लाई किससे करेंगे, थर्ड ईयर वाले रेट से करेंगे। और सर डिस्काउंटिंग रेट क्या लेना है, ट्वेंटी परसेंट जो दिया हुआ है, और एनपीवी नेगेटिव हो गया। अगर मैं कहूँ कि ये क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में क्या-क्या सीखने वाली बात थी। इस क्वेश्चन में एक तो हमने एक्सचेंज रेट कैसे निकालना वो सीखा, और इन्फ्लेशन को कैसे कंसीडर करना अगर रियल कैश फ्लो दिया है और नॉमिनल कैश फ्लो अप्रोच से क्वेश्चन पूछ रहा है तो कैसे काम करना ये भी समझा है। मतलब ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें बहुत सब कुछ आ गया है। आओ और एक क्वेश्चन बनाएं, क्वेश्चन नंबर फाइव। सेलेक्टेड क्वेश्चन ले रहा हूँ, पर अच्छे क्वेश्चन ले रहा हूँ सब। सर क्लास में भी, क्लास में भी मैं इतना ही करवाता हूँ, टेंशन मत। नंबर ऑफ क्वेश्चन इतना ही करवाऊंगा क्लास में। चलिए जी आगे। यस सर, बढ़ते भाई, आपका भी समय important. X Y Z a company based in India, ठीक है, manufactures very high quality modern furniture and sales to small number of retail outlets in India and Nepal. ये क्वेश्चन तो आईसीएआई का फेवरेट था। बोलते भाई हम फर्नीचर बनाते हैं और फर्नीचर बेचते हैं इंडिया और नेपाल में।
बोले ज़बरदस्त कंपटीशन चल रहा है और साफ साफ है कि यार जो, अ, कस्टमर्स हैं वो प्रोडक्ट के क्वालिटी पर ज़्यादा फोकस नहीं है, उसका वैरायटी और चॉइस अच्छा है, अलग-अलग वैरायटी होना चाहिए, क्वालिटी थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो तो अच्छा। कहानी दे रखा आप भी जानते हैं। Since the quality of India is very, पर अगर आपको क्वालिटी अच्छी चाहिए, अभी तक हम इंडिया से ही लकड़ी खरीदते थे, फर्नीचर बनाते थे और फर्नीचर हम नेपाल में भी बेचते थे और इंडिया में भी बेचते थे। पर प्रॉब्लम है कि इंडिया में लकड़ी जो है वो बहुत महँगी है। सर करे क्या? तो बोले एक काम करते हैं, नेपाली सप्लायर से बल्क में खरीद लेते हैं। ठीक है, यहाँ तक भी बात समझ में आई। अब उसने कैश फ्लो दिया है और कितनी अच्छी बात है कि कैश फ्लो कौन सा दे दिया, नॉमिनल। पिछले क्वेश्चन में नॉमिनल नहीं दिया था, पिछले क्वेश्चन में रियल दिया था, तो हमने नॉमिनल में कन्वर्ट किया था, इस बार नॉमिनल ही दे दिया। और नेपाली करेंसी, नेपाली रुपया ये दिया हुआ है, बल्क में ऊँट खरीद रहे हैं तो वो दिया, और ये पैसा क्यों, सब पैसा भी आ रहा है नेपाल से, हाँ ना बेटे, नेपाल में भी तो बेच रहे हैं फर्नीचर, और इंडिया से ये पैसा आ रहा है, ये तो रुपीस में है, बस इसको कन्वर्ट किसमें करना पड़ेगा हमको सर, इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा हमको रुपीस में। ठीक है, तो सर कन्वर्ट करने के लिए रेट निकालेंगे, बोलेगा कुछ ना कुछ। देखा following information is relevant, X Y Z evaluate all investment by discounting rate दे दिया तो ज़्यादा सोचना मत कि रियल की नॉमिनल की इंडिया का कि नेपाल का, ज़्यादा डिस्काउंटिंग रेट बोला कि इससे डिस्काउंटिंग करना, इससे डिस्काउंटिंग करना है। बोले जितने भी नेपाली कस्टमर हैं उनको हम नेपाली करेंसी में इनवॉइस करते, ठीक है भाई, और कैश फ्लो को कन्वर्ट कर देना आप इंडियन रुपीस में, और किस रेट से, बोले फॉरवर्ड रेट से। तो भाई साहब फॉरवर्ड रेट कहाँ से निकालोगे, बोले उसके लिए हम इन्फ्लेशन रेट दे देते हैं, हालांकि ये एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट होना चाहिए पर ठीक चलेगा, उतना बारीकियों में नहीं घुस रहे। और उसने इन्फ्लेशन रेट दे दिया नेपाल का और उसने इंडिया का इन्फ्लेशन रेट दे दिया आठ परसेंट और एक्सचेंज रेट दे दिया, फिर उल्टा वाला दिया है, ठीक है, नेपाली करेंसी पर रुपीस, ठीक है। मतलब सर अगर हम बनाएंगे तो ऊपर नेपाल का रेट आएगा, यस। आपको बताना है एनपीवी निकाल के, बस एक पॉइंट और है वो है मॉडिफाइड आईआरआर पूछ लिया है, इसलिए मैं क्वेश्चन करवा रहा हूँ मॉडिफाइड आईआर की, आईआरआर की वजह से। तो यहाँ स्पॉट रेट कौन सा करेंसी है, नेपाली करेंसी, तो ऊपर इन्फ्लेशन का रेट नेपाली करेंसी का आएगा, बस इतना याद रखना, बाकी हो जाएगा क्वेश्चन। और ये आपने निकाला, ठीक, रेट निकाला। टेबल कैसे बनेगा यार याद करो सर, टेबल में सबसे पहले नेपाली करेंसी लिख लेंगे, यस, और उसको कन्वर्ट कर लेंगे तो वो रुपीज़ में आ जाएगा, और हमारे वाला रुपया मर्ज कर लेंगे और डिस्काउंटिंग कर देंगे, खत्म।
डिस्काउंटिंग रेट भी दिया हुआ है और सर ये फ्यूचर वैल्यू ये मॉडिफाइड आईआरआर के लिए दिया है, हालाँकि हम कुछ नहीं करते। चलो तो सबसे पहले मैंने नेपाली करेंसी लिख लिया, एक्सचेंज रेट दिया, रुपीस दिया है और ये नेपाली करेंसी डिवाइड होगा और फिर इंडिया का वाला मर्ज कर दिया और नाइन परसेंट से डिस्काउंटिंग कर दिया तो एनपीवी नेगेटिव। कुछ समझाने वाली बात थी कि ज़्यादा, पर एक चीज़ समझाना है, मॉडिफाइड आईआरआर समझा तो नहीं सकता, एक हल्का सा हिंट दे सकता हूँ कि सर मॉडिफाइड आईआरआर हमने सीए इंटर में नहीं पढ़ा था, हमारे टीचर ने छुड़वा दिया, बट सिक्योरिटी वैल्यूएशन में एक रियलाइज्ड वाईटीएम तो बढ़ा होगा। आईआरआर में कुछ समस्या थी, री इन्वेस्टमेंट रेट नहीं सर, अभी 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 एक्स्ट्रा नॉलेज नहीं चाहिए हम। अभी सुनो, एक काम करते हैं ना, मैं कह रहा हूँ कि पहले साल इतना आ रहा है, यस, दूसरे साल इतना आ रहा है, यस, तीसरे साल इतना आ रहा है। तो ये जो पैसा आएगा पहले साल, उसको क्या घर में रखोगे? नहीं सर, घर में थोड़ी रखते हैं, हम तो बिजनेसमैन, हम तो इन्वेस्ट करेंगे। तो हम इसको हम देख रहे हैं कि तीन साल में कितना पैसा जमा हो जाएगा भाई। जो पहले साल का इंटरमीडिएरी कैश फ्लो आएगा उसको इन्वेस्ट करेंगे, जो सेकंड ईयर का आएगा उनको उसको इन्वेस्ट, और थर्ड ईयर में तो आएगा, सबको जोड़ लेंगे और देखेंगे आज कितना लगा रहा है और कल कितना, तीन साल बाद कितना आएगा। This modified IRR, rate of return निकालना। तो आज निकाल लगा रहे हो इतना, ठीक है, पहले साल ये आएगा और इसको दो साल के लिए इन्वेस्टमेंट करेंगे कितने परसेंट से, नौ परसेंट पे। नौ परसेंट मतलब कॉस्ट ऑफ कैपिटल पे ही तो इन्वेस्ट री इन्वेस्टमेंट होता है, अगर कुछ ना दिया हो तो। सर दूसरे साल जो आएगा उसको एक साल के लिए इन्वेस्ट करेंगे, तो इन सबको ऐड कर देंगे तो ये आ गया। तो आज लगा रहा है इतना, आएगा तीन साल बाद इतना। आ, सर ये कंपाउंडेड ले रहे हो, यस, तो आंसर कितना आ गया सेवन पॉइंट सेवन थ्री। इसको डर्टी पावर से सॉल्व कर लो कि डर्टी पावर सभी को आता है। और सर इसका नाम क्या है जो निकला, यही तो है modified I R, M I R R. Sir multiple I R R तो नहीं है? नहीं भाई, मॉडिफाइड आई आर आर. ठीक है जी, मजा आया। चलिए सर और एक आध क्वेश्चन बनाए चलते। Question number six, question number six दिक्कत है, गलत इंटरप्रिटेशन है क्वेश्चन का और वही इंटरप्रिटेशन मुझे करवाना पड़ेगा। हालाँकि आपका और मेरा जो अगर इस क्वेश्चन को रीड किया जाए तो आप जो सोच रहे हो वही मैं भी सोचूँगा। ऐसा नहीं है कि आप और हम अलग-अलग हैं, भाई आपका भी दिमाग उतना ही चलेगा मेरा भी, पर यहाँ इंस्टीट्यूट ने गलत तरीके से सॉल्व कर रखा और मुझे उसी गलत तरीके से आपको सॉल्व करवाना है। एक बार पढ़ते क्या लिखा है। अच्छा क्वेश्चन है, इस पे डाउट भी आते, एग्जाम में आया था दिसंबर 2021।
लिखा है डीडी लिमिटेड, ठीक है sir, a company based in India manufactures good quality of leather bags, ठीक है भाई, लेदर बैग्स बनाते हैं। और कहाँ कहाँ बेचते हैं? बोले हम इंडिया में भी बेचते हैं, यूएस में भी बेचते हैं। वाह, ठीक है भाई। क्वालिटी लेदर के इंडिया में बहुत हाई है, बस वही कहानी दे दिया जो पिछले क्वेश्चन में दिया था। इसलिए भाई हम बल्क में कहाँ से इंपोर्ट करेंगे? यूएस से इंपोर्ट, साफ साफ लिखा हुआ है, इसलिए बल्क में हम यूएस से इंपोर्ट करेंगे। यहाँ तक बात। एस्टिमेट ऑफ नेट डॉलर और Indian currency nominal cash flow दिया, तो ये भी अच्छी बात है कि नॉमिनल, मतलब सब पिछले क्वेश्चन जैसे ही हो गया। यस, अब इंस्टीट्यूट को क्या लगा थोड़ा अलग डाला जाए, तो इसमें कुछ अलग वाला पॉइंट डाल दिया, इसलिए फंस गए हम लोग। अब अगर क्वेश्चन को देखोगे, net cash flow sir US से हम बल्क में, ठीक है, एक साथ जाएगा डॉलर में, यहाँ तक ठीक, और सर आएगा डॉलर में, एग्री है, जैसे नेपाल का हो रहा था। सर इंडिया में कुछ नहीं लगेगा, कुछ नहीं लगेगा ना, और आएगा साठ अस्सी नब्बे, यहाँ तक मजा आ गया क्वेश्चन, वही क्वेश्चन है जो पिछला क्वेश्चन किया, बस एक समस्या। सर ये सब देख क्या है, if not imported cost of leather to be purchase in India, मतलब क्या? मतलब मुझे पढ़ने से ऐसा लग रहा था, मुझे क्या आपको भी, कि सर अगर हम बल्क में नहीं खरीदते हैं यूएस से लेदर तो फिर इंडिया से खरीदते और इंडिया में हमको ये कॉस्ट पड़ता, तो मेरे लिए जो डिसीजन होता ना वो ये होता, यहाँ से खरीदे यहाँ से खरीदे, बस इसको मैं कन्वर्ट कर लेता इंडियन रुपीस में और इसको डिस्काउंट देखता किसका प्रेजेंट वैल्यू कम है, वो जिसका कम है वो ज़्यादा अच्छा, ऐसा डिसीजन होता। भाई साहब सुनो, खेल खत्म है। इंस्टीट्यूट ने क्या किया, आईसीएआई ने क्या किया, आई सीधा सीधा, वैसे तो इसकी कोई रेलिवेंसी नहीं थी, डालना ही नहीं था, पर इंस्टीट्यूट ने क्या किया, अब मैं शब्दों को पढ़ा रहा हूँ, मैं जस्टिफाई कर रहा हूँ कि जो आईसीएआई ने आंसर सॉल्यूशन दिया वो उसको जस्टिफिकेशन के लिए मैं कुछ अजीब सी बात बोल रहा हूँ, सुनना पड़ेगा और कोई ऑप्शन नहीं है। अब सुनना ध्यान से क्या है। सर यूएस से परचेस करेंगे, ठीक है, और सर बेचेंगे यूएस में, ये भी ठीक है, और सर ये इंडिया में बेचेंगे पैसा आएगा, ये भी ठीक है। और सर सुनो एक बात, अजीब सी बात, सर यूएस से जो लेदर परचेस करेंगे क्या सारा ही लेदर वहाँ से परचेस करेंगे? और जो लेदर वहाँ से परचेस नहीं कर पाए उसको इंडिया से परचेस करेंगे ना यार, जो कुछ बचा कुचा, ऐसा थोड़ी ना कि हर चीज हम इंडिया यूएस से ही परचेस कर रहे हैं। तो लिखा तो है बल्क में, इसमें मैंने लिखा कि सारा ही लेदर यूएस से परचेस करेंगे, तो जो भी एक्स्ट्रा लगेगा, जो हम यूएस से इंपोर्ट नहीं कर पाएँगे उसको हम इंडिया से इंपोर्ट करेंगे। ये लैंग्वेज के पे आपका ऑब्जेक्शन हो, होगा तो हो जाने दो, मुझे फर्क नहीं पड़ता, मैं गलत बोल रहा हूँ, पर आपको ऐसे करना। तो फिर से बोल रहा हूँ, फिर से, जो लेदर हम यूएस से इंपोर्ट नहीं कर पाए इसके अलावा वो लेदर मुझे इंडिया से परचेस करना पड़ेगा, तो ये भी मेरा, ये तो पैसा जाएगा, ये भी पैसा जाएगा, जाएगा, ठीक। वाह सर गलत बात है, हाँ भाई मैं बोल दूँगा, मैं कहानी लिख, लिख दूँगा इसके पीछे, नहीं ऐसे नहीं होना चाहिए, उससे क्या नंबर मिलेगा कि आपको, नहीं पास हो जाओ बस और कुछ नहीं। DD limited all investment discounting rate आपको कितना यूज करना है, 9%, बाकी सब वही है। आपको होम करेंसी अप्रोच से क्वेश्चन करना है, एक्सचेंज रेट दिया है, निकालना है, वो सब निकालोगे, और डिस्काउंटिंग रेट भी दिया हुआ है। सबसे पहला काम क्या रहेगा मेरा, एक्सचेंज रेट निकालने का, वो मैंने निकाल लिया। याद रखना यहाँ रुपीज़ है तो यहाँ रुपीज़ का रेट आएगा। और सर इसके बाद क्या किया, इसके बाद देखो ध्यान से, सबसे पहले मैं डॉलर वाला लिखा। डॉलर वाला मैं पहले क्यों लिखता हूँ मालूम है, क्योंकि कन्वर्ट करने पे रुपीज़ जाता और रुपीज़ तो हमारे पास दिया तो फटाफट से काम हो जाता। और उसको मैंने कन्वर्ट किया तो ये आ गया रुपीज़, और ये भी रुपीज़ आ रहा है, और ये पैसा जा रहा है। बस बच्चों को इस पर ऑब्जेक्शन है और होना भी चाहिए, गलत किया इंस्टीट्यूट, और मल्टीप्लाई कर दिया तो एनपीवी नेगेटिव आ गया। सर आना ही था ना भैया नेगेटिव, इतना बल्क में अगर माइनस हो रहा है तो एनपीवी तो नेगेटिव आना ही आना था। बस NPV negative, project should be rejected. ठीक है, ठीक है सर, हाँ जी चलो आगे चले। क्वेश्चन नंबर 7, एक ऐसा क्वेश्चन जो बार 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 एग्जाम में आता है, तो उसका तो करना जरूरी है। बस एक बार रीड करेंगे बात समझ। सर इस क्वेश्चन में क्या खास बात है, तो एक बार रीड करें तो बात समझ में आए। यस, देखा, multinational company is planning to set up a subsidiary in India, ठीक है, in the view of growing demand for its product and competition from other MNC. और प्लांट का कॉस्ट कितना है, डॉलर फाइव हंड्रेड मिलियंस। वो क्या कह रहा है, डॉलर में दिया है, तो वही कह रहा है कि भैया ऐसा है कि हम हैं यूएस के रहने वाले, ठीक है, और अब हम इंडिया में प्रोजेक्ट करना चाहते हैं।
और लिखा है कि पहले हम लोग एक्सपोर्ट करते थे, पहले हम एक्सपोर्ट करते थे, एक्सपोर्ट, और अब हम प्लांट ही लगाना चाहते। ठीक है, पहले एक्सपोर्ट करते थे, अब प्लांट लगाना चाहते हैं, तो, तो एक्सपोर्ट करने से कुछ तो कमा रहे होगे। प्लांट कितने का है? डॉलर फाइव हंड्रेड मिलियंस का ये लिखा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं। और वर्किंग कैपिटल है dollar fifty million, working capital मेरे ख्याल से समझ में आता है। इसके अलावा प्रेजेंटली, प्रेजेंटली बोले हम एक्सपोर्ट करते थे और कितना मिलियन यूनिट्स बनाते थे? टू मिलियन यूनिट्स एक्सपोर्ट करते थे, एक्सपोर्ट टू मिलियन यूनिट्स। और उसका सेलिंग प्राइस कितना है? डॉलर एटी, और उसका कॉस्ट कितना है? फोर्टी। तो टू मिलियन इंटू फोर्टी, तो देखा जाए टू मिलियन इंटू फोर्टी तो अस्सी मिलियन डॉलर की कमाई होती थी। ऐसे भी कमाई होती थी, वैसे भी कमाई। अगर हम प्रोजेक्ट नहीं भी कर रहे होते तो अस्सी मिलियन डॉलर तो कमा ही रहे थे। अगर हम प्रोजेक्ट कर रहे हैं तो मन से लिख रहा हूं डॉलर टू हंड्रेड मिलियंस कमाते कैश फ्लो, तो एक्स्ट्रा कितना कमा रहा है? वन ट्वेंटी, इसको बोलते हैं। मेरी बात समझना, ये क्वेश्चन है जो, ये क्वेश्चन जो है ये इंक्रीमेंटल अप्रोच से करना है कि अगर हम एक्सपोर्ट कर रहे थे तो कितना कमा रहे थे, अगर हम प्लांट लगा लेते इंडिया में तो कितना कमाएंगे, उन दोनों के बीच का डिफरेंस। ठीक है, नो डाउट कि प्लांट लगाने के लिए खर्च भी आएगा, हम उसके लिए तैयार हैं। ठीक है, तो अभी तक ये बात है, डेप्रिसिएशन का मेथड एस एल एम ऐसा लिखा हुआ। ठीक है, अब नीचे की बात पढ़े, बोले प्रोजेक्ट प्रपोजल जो है अगर उसमें हम पैसा लगाते प्रोजेक्ट में तो वेरिएबल कॉस्ट है डॉलर ट्वेंटी, ठीक है, फिक्स कॉस्ट है डॉलर थर्टी मिलियंस, ये पर यूनिट है, ये मिलियंस है, ये भी ठीक है, बात समझ। एक शब्द लिखा project share allocated fix cost है dollar three millions. Sir allocated fix cost, allocated fix cost ignore कर दिया जाएगा डिसीजन मेकिंग में, क्योंकि वो प्रोजेक्ट की वजह से नहीं हो रहा, वो ऐसे भी होना था वैसे भी होना था। मैंने कहा यार मान लो सीए को सैलरी देना भाई फिक्स हो गया कि हम आपको पंद्रह लाख रुपया साल का देंगे, काम हम कुछ भी कर रहे हैं और अभी तक हमारे दो ही प्रोजेक्ट में काम चल रहा है, चल रहे थे तो साढ़े सात लाख साढ़े सात लाख एलोकेट कर रहे थे। ठीक, अब यार उसके अलावा मैं अगर कहता हूं कि और एक प्रोजेक्ट ले लिया तो भी पंद्रह लाख ही देना, तो हालांकि एलोकेट कर दूंगा इन तीनों में, ठीक है, पर पांच लाख पांच लाख पांच लाख पर, पर यार पंद्रह ऐसे भी देना था, इसलिए एलोकेटेड फिक्स ओवरहेड या एलोकेटेड फिक्स कॉस्ट को इग्नोर कर दिया जाता है। इस मैटर पे मैं और बात नहीं करूंगा, तो ये डिसीजन मेकिंग में काम नहीं है। तो अभी मुद्दे की बात क्या समझ में आई? मुद्दे की बात ये समझ में आई सर कि ये प्रोजेक्ट को लगाने का खर्चा है और वे, और बनाने में इतना खर्चा आएगा और फिक्स कॉस्ट इतना, प्रोडक्शन कितना बोले हम फाइव मिलियन यूनिट्स बनाएंगे, ठीक है, फाइव मिलियन यूनिट्स बना लेंगे। इसके अलावा यूजफुल लाइफ कितना लेना, पाँच साल, यूजफुल लाइफ है पाँच साल, पाँच साल लिख दिया।
आगे ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है। Existing working capital investment for production and sale of 2 million units through export was dollar fifteen million. Sir इसका मतलब क्या है, ये समझना जरूरी है। ये अच्छा कह रहा है भाई, जब हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं ना अभी, यस, तो बोले वर्किंग कैपिटल में ऑलरेडी हमारा फंसा हुआ है 15 मिलियंस। बोले नया प्रोजेक्ट लगाओगे तो कितना पैसा ब्लॉक हो जाएगा आपका सर, 50 मिलियंस, कहीं लिखा था ऐसा, यस 50 मिलियंस वर्किंग कैपिटल में। तो सर एक्स्ट्रा कितना लग रहा है, एक्स्ट्रा 35 मिलियंस। यार प्रोजेक्ट की वजह से एक्स्ट्रा कितना लग रहा है, 35 मिलियन, सीधी सी बात है। ओके सर, बात समझ में आती है, क्योंकि यार दो काम एक साथ नहीं होगा, एक्सपोर्ट बंद करना पड़ेगा, एक्सपोर्ट बंद करना पड़ेगा तो ये वर्किंग कैपिटल कहाँ यूज हो जाएगा, या ये वर्किंग कैपिटल फ्री हो जाएगा और एडिशनल 50 मिलियन लग जाएगा, ऐसे बोल सकते हैं। ये समझना पड़ेगा। ये वाला पॉइंट और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लिखा export of the product in coming year, जो एक्सपोर्ट कर रहे हैं ना अभी कितना मिलियन यूनिट्स बना एक्सपोर्ट कर रहे हैं, 2 मिलियंस। आगे लिखा है export of the product in coming year, जो कमिंग ईयर जो एक्सपोर्ट है ना, बोल रहा है कि 2 मिलियन नहीं हो पाएगा भाई, 1.5 मिलियन ही होगा, ऐसा हमारा अनुमान है। क्यों? क्योंकि बहुत सारी कंपनी अपनी अपनी सब्सिडरी ओपन कर रही है इंडिया में, तो हमारा एक्सपोर्ट काम नहीं आने वाला। It means अब इंक्रीमेंटल चेंज हो जाएगा थोड़ा, मतलब अब सोचो ना यार, सोचते हैं ध्यान से सोचना बात को। मुझे डिसीजन क्या लेना, एक्सपोर्ट करूँ तो कितना पैसा मिलेगा और अगर मैं प्रोजेक्ट ही लगाऊँ तो कितना पैसा मिलेगा, बस यही अंतर। अगर मैं एक्सपोर्ट करूँ तो जो मिला वो भूल जाओ, आगे क्या मिलेगा, आगे तो मेरा 1.5 मिलियन ही तो एक्सपोर्ट होगा, और 1.5 मिलियन एक्सपोर्ट होगा तो उस हिसाब से वन, तो मेरे लिए 2 मिलियंस काम का नहीं है। 2 मिलियंस तो जो हो चुका है उसका छोड़ो, जो होगा उसकी बात कीजिए, और 1.5 मिलियन काम का है, और ये डिफरेंस तो हम निकाल ही लेंगे, ठीक है। यहाँ तक बात समझ में आती है। आगे और क्या, टैक्स का रेट है 30%, डिस्काउंटिंग करना है 12% से। खास बात है कि यहाँ इस क्वेश्चन में एक्सचेंज रेट नहीं दिया है बस, और इसलिए नहीं दिया कि बोले एक्सचेंज रेट में कोई वेरिएशन ही नहीं है, अगर हम दे भी देते, आप कन्वर्ट भी करते तो कोई फायदा नहीं है, कोई फायदा ही नहीं है, सीधा सीधा। इसलिए हमने बोले डॉलर में ही दे दिया, आप डॉलर में कन्वर्ट करते ना, मत करो, डॉलर में ही दे देते, खुश, ठीक है भाई। और एनपीवी निकालना, डिस्काउंटिंग रेट 12% 5 साल के लिए, काम स्टार्ट करना। तो दो है एक्चुअली, मुझे इंक्रीमेंटल अप्रोच से काम करना है कि अगर हम एक्सपोर्ट करते तो क्या होता, अगर हम प्रोजेक्ट लगाते तो क्या होता। तो मैंने कहा अगर हम एक्सपोर्ट करते तो।
तो सर 1.5 मिलियंस यूनिट्स बेचते, 2 मिलियन मत लिख देना, यहाँ एक गलती हो सकती है, मैं गलतियाँ याद दिलाऊँगा कहाँ कहाँ हो सकती है। 1.5 मिलियन इंटू 80 और वेरिएबल कॉस्ट मालूम है आपको, पीबीटी आ गया, टैक्स माइनस किया तो सीएफईटी आ गया। अगर हम एक्सपोर्ट करते तो, अगर हम न्यू प्रोजेक्ट से काम करते तो, तो सर 5 लाख यूनिट्स बेचते, कितने में बेचते ये नहीं बताया क्वेश्चन में। प्रोजेक्ट करते तो सेलिंग प्राइस नहीं दिया तो सेलिंग प्राइस में ये एक्सपोर्ट वाला ही ले रहा हूँ, ठीक है जी। तो सर फाइव इंटू एटी हो गया फोर हंड्रेड, वेरिएबल कॉस्ट दिया हुआ है, फिक्स कॉस्ट दिया है, एक गलती मत करना, एडिशनल, अ, एलोकेटेड फिक्स ओवरहेड मत लेना। दूसरे नंबर की सी एफ बी टी आ गया, डेप्रिसिएशन माइनस किया, पी बी टी आ गया, फिर डेप्रिसिएशन एड बैक करना आपका दिल करे, टैक्स माइनस करके मैंने सीधा सीधा C F B T minus ये कर दिया तो सी एफ ए टी आ गया, ठीक। तो क्या इंक्रीमेंटल सी एफ ए टी निकल सकता है? यस सर। कैसे निकलेगा सर? ये है एक्सपोर्ट के केस में, ये है न्यू प्रोजेक्ट में, तो डिफरेंस जो आ गया वो आ गया incremental C F A one seventy one point five zero, ठीक। अब टेबल बना के काम करेंगे, थोड़ा अच्छे से ही करते हैं क्योंकि क्वेश्चन कई बार आया तो मैंने प्रॉपर टेबल बना के काम। बोलो पैसा कितना लगेगा सर? डॉलर फाइव हंड्रेड। और याद रखना यहाँ डिफरेंस लेना, एक्स्ट्रा कितना लग रहा वर्किंग कैपिटल 35, इंक्रीमेंटल सीएफएटी निकाल चुके हैं। अब यार वर्किंग कैपिटल भी तो रिलीज हो जाएगा। सर एक बात बताओ ना, वर्किंग कैपिटल तो पूरा पचास ही मिलेगा भाई, हाँ ना सर? प्रोजेक्ट जब खत्म होगा तो 50 लगा है तो 50 ही तो मिलेगा लास्ट में। मैं कह रहा हूँ इंक्रीमेंटल अप्रोच से काम कर रहा हूँ। अगर हम 5 साल तक एक्सपोर्ट ही करते तो 15 मिलियन वापस मिल जाता, 15 मिलियंस। एक्सपोर्ट नहीं कर रहे, प्रोजेक्ट कर रहे तो हमारा 50 मिलियन वापस मिलेगा। तो सवाल है कि एक्स्ट्रा कितना वापस मिल रहा था? ठीक, ऐसे भी तो हमको 15 मिलियन मिल ही रहा था ना यार लास्ट में। यस, इसलिए जितना लगा है उतना ही तो वापस मिल, जितना एक्स्ट्रा लगा उतना एक्स्ट्रा वापस मिलेगा। इंक्रीमेंटल अप्रोच, ठीक है सर। तो माइनस किया तो आंसर आ गया 103.08 और एनपीवी पॉजिटिव है तो प्रोजेक्ट शुड। इस क्वेश्चन में क्या-क्या ऐसी बातें थी जो हमें या, अ, क्वेश्चन अच्छा है, एक एलोकेटेड फिक्स कॉस्ट वाला याद रख लेना प्लीज, और एक वो 1.5 मिलियन और 2 मिलियन वाला, और एक ये वर्किंग कैपिटल गलती से यहाँ 50 मत लिख देना, बाकी और क्वेश्चन में कुछ नहीं था, सिंपल था। ठीक है सर, इसी टाइप का और एक क्वेश्चन करें। हाँ जी, हर क्वेश्चन अलग है, ये मत मानना कि मैं रिपीट करवाऊंगा। क्वेश्चन नंबर 9 देखिए क्या लिखा है क्वेश्चन नंबर, एक बार रीड करें क्या।
यूएस कंपनी, फिर से यार सर इंडिया कहाँ गया यार, इंडिया वाला कितना अच्छा था, फिर से यूएस की कंपनी है और प्लांट कहाँ लगाना चाहती है, इंडिया में, ठीक है। और वो क्योंकि पिछले क्वेश्चन में मैं बहुत बड़ी बड़ी बातें कर रहा था, एक्सचेंज रेट देना चाहिए था, ये वो बोलता ठीक है सुन लिया, बोले ठीक ये लो रुपीस एट मिलियंस इंडिया में लगा रहा। अब सुनो आप यूएस के है, होम करेंसी आपकी यूएस वाली है, मैंने बनाया भी होगा ना डिजाइन, तो यूएस की कंपनी इंडिया में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, ठीक, कितना पैसा लग रहा है सर, आठ मिलियंस, और लाइफ कितना, मैं यहीं से पढ़ दूं क्या? हाँ सर एक ही तो बात है, आप क्वेश्चन पढ़ लेना भाई, मैं काम काम की चीज़ पढ़ लेता हूँ। आठ मिलियन लगा रहा है, लाइफ है पाँच साल, सैल्वेज है टू मिलियंस, मतलब सर डेप्रिसिएशन निकालने के काम है, डेप्रिसिएशन का method S L M, working capital one million लग रहा है, वन मिलियन लास्ट में मिल जाएगा और सैल्वेज अलग मिलेगा। और कितना यूनिट से बेचेंगे तो लिखा हुआ अस्सी हज़ार यूनिट सौ के हिसाब से, और फिक्स कॉस्ट दिया है पॉइंट फाइव जीरो मिलियंस, ये पर यूनिट नहीं दिया रहता, और वेरिएबल कॉस्ट है थर्टी रुपीज़ पर यूनिट। सर करेंगे इस क्वेश्चन को कैसे, पहले ये बता दो। सबसे पहले सी एफ ए टी कौन सी करेंसी में, रुपीज़ में ही निकाल लेते C F A T. Selling price मालूम है, वेरिएबल कॉस्ट मालूम है, C F A T cash flow after tax निकल गया। और हमें लगेगा एक्सचेंज रेट, कहीं इन्फ्लेशन रेट दिया होगा पक्का पक्का, यस सर, यूएस और इंडिया लिखा है और आपको इन्फ्लेशन रेट दिया हुआ है, तो ठीक है सर, इससे हमको एक्सचेंज रेट निकालना पड़ेगा कितने, पूरे पाँच साल का, हम्म, और उसके हिसाब से कन्वर्ट कर लेंगे। और फिर हमारा हर साल का अलग अलग आएगा डॉलर में, होम करेंसी यहाँ डॉलर है, और उसको कितने आठ परसेंट के हिसाब से डिस्काउंटिंग कर लेंगे, बात खत्म हो जाएगी। सिंपल है, सिंपल, वही किया है इंस्टीट्यूट। तो सबसे पहले मैंने क्या किया था, मैंने प्यार से, क्योंकि ये रुपीज़ है तो रुपीज़ का रेट ऊपर आएगा, ये पाँच साल का मैंने एक्सचेंज रेट निकाला, कोई दिक्कत की बात है क्या? नहीं। उसके बाद मैंने कहा चलो यार सी एफ ए टी निकाल लेते हैं रुपीज़ में, तो यहाँ सेल्स लिखा, फिर वेरिएबल कॉस्ट लिखा, फिर फिक्स कॉस्ट लिखा, ये depreciation, P B T, tax, C F A T निकाल। अब सी एफ ए टी को मैंने कन्वर्ट किया किसमें सर, सी एफ ए टी को आपने, क्योंकि ये रुपीस में है तो मुझे होम करेंसी अप्रोच से करना तो मुझे डॉलर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो मैंने एक ही टेबल में सारा काम कर दिया। देखो कैसे किया।
आज लग रहा है नब्बे लाख रुपए ये रुपीस में, तो स्पॉट रेट से डिवाइड हो जाएगा और ये पैसा आएगा, ये रेट है तो ये डिवाइड करने से ये डॉलर आ गया। बस कहाँ गड़बड़ हो सकती है ये भूल सकते हो। ये क्या चीज़ है सर? ये वर्किंग कैपिटल और सेल्वेज वैल्यू, यही भूल सकते हो। बाकी इस क्वेश्चन में था आंसर आ जाएगा एनपीवी पॉजिटिव, कुछ नहीं था। स्टार लगा लो, ये भूल सकते हो आप, बाकी कुछ ऐसा नहीं है कि आपको इस क्वेश्चन में कोई दिक्कत हो। ठीक है जी, ठीक है सर, आगे चले क्या? क्वेश्चन नंबर इलेवन, अच्छा क्वेश्चन है, अजीब सा क्वेश्चन है, बट समझने की कोशिश करते हैं कि क्वेश्चन में क्या लिखा है। बोले कोई कंपनी यूएस की है, ठीक है, और इंडिया में सॉफ्टवेयर बनाना चाहते हैं। सर इंडिया में, इंडिया में लेबर सस्ता मिलता है, सॉफ्टवेयर बनाने वाले लेबर सस्ते मिलते हैं, बहुत सर। तो कोई कंपनी यूएस की है और इंडिया में सॉफ्टवेयर बनाना चाहते हैं, ठीक है भाई, तो वो क्या कर रहा है, और जो सॉफ्टवेयर जब बन जाएगा, सॉफ्टवेयर डेवलप कौन करेगा, इंडिया वाले सॉफ्टवेयर को बनाएँगे, और फिर बोले जो यूएस पेरेंट है उसको एक प्राइस पे डॉलर टेन मिलियन पर वापस ले जाएगी। सॉफ्टवेयर इंडिया में बना रहे हो और सॉफ्टवेयर जैसे ही बन के तैयार होगा तो उसको एक ट्रांसफर प्राइस पे वापस ले जाएँगे। सर ट्रांसफर पे मतलब तो ऐसे भी ले जा सकते हैं, नहीं भाई इंडिया वाले छोड़ेंगे थोड़ी ना, इंडिया वाले कहेंगे ऐसे नहीं होता भाई, यहाँ अगर यहाँ कोई सामान बन रहा है और आप इसको वापस ले जा रहे हो तो हम ये मान के चलेंगे कि आपको सेल कर रहा है, और सेल किस पे होगा, मतलब सेल जो होगा वो एक फेयर प्राइस पर होगा और वो ट्रांसफर प्राइसिंग पड़ा होगा, और बोले वो होगा, हम मान के नोशनल सेलिंग, नोशनल, नोशनल है कि टेन मिलियन में हम आपको सेल कर देंगे। क्यों कर रहे हैं? ताकि हम टैक्स वसूल कर सकें, मेन उद्देश्य है। तो कहाँ था क्वेश्चन? क्वेश्चन ये था कि आप हो यूएसए वाले, इंडिया में सॉफ्टवेयर बनाना चाहते हो और सॉफ्टवेयर बना के वापस ले जाके यूएस में किसी को बेच देंगे, कितने का बेच देंगे ऐसा कुछ बताएगा तो फिर सोचिए। और सर सॉफ्टवेयर बनाने का काम कितने साल चलेगा? बोले पूरे एक साल चलेगा। और the software is expected to develop within this timeline, और यूएस जो है उस पर टैक्स लगता है थर्टी परसेंट और विथ होल्डिंग टैक्स भी है टेन परसेंट। यूएस की कंपनी में दो टाइप के टैक्स लिखा है इसमें, इनकम टैक्स सर आप तो टीडीएस बोल रहे थे, जब इनकम टैक्स लग रहा है तो टीडीएस छोड़ दो, अभी क्वेश्चन में गड़बड़ है, पर ठीक है, उसने भी आईसीएआई ने भी तीन अल्टरनेटिव्स दे रखे हैं इसके, वो खुद कंफ्यूज है, पर ठीक है मैं इसका समझाऊँगा कैसे करना। थर्टी परसेंट इनकम टैक्स है, टेन परसेंट है टीडीएस, और टैक्स क्रेडिट यूएस में नहीं मिलेगा। और जो सॉफ्टवेयर बन के चला जाएगा उसको ये लोग यूएस वाले भाई साहब ट्वेल्व मिलियन डॉलर में बेच देंगे, ऐसा इनका अनुमान है।
तो डिसाइड क्या करना, डिसाइड एक्चुअल में क्या करना मैं आपको बता रहा हूँ। डिसाइड ये करना है कि यार ये वाला जो सॉफ्टवेयर है इसको तो मैं 12 मिलियन में बेच दूँगा, इसको बनाने में कितना पैसा लग जाएगा, सब टैक्स वैक्स सब मिला के बता दो कहाँ से इसको बनाने में कितना, और वो भी डॉलर में बताना। अगर इसको बनाने में 12 मिलियन से कम लगेगा तो ठीक है भाई प्रोजेक्ट कर लेंगे। तो काश कोई हमको बता दे कि सॉफ्टवेयर बनाने का कॉस्ट कितना, रुपीज में बता दे, हम उसको एक ही साल का तो रेट है तो हम उसको डॉलर में कन्वर्ट कर दे। और कोई ये भी बता दे कि टैक्स कितना लगेगा, विथ होल्डिंग सब कुछ ऐड कर देंगे सारी कॉस्ट को, और डिवाइडेड बाय एक्सचेंज रेट से कर देंगे तो डॉलर में कॉस्ट आ जाएगा। ठीक है, द सॉफ्टवेयर डॉलर, ठीक है, और कॉस्ट बता दिया, क्या बताया, बोले सर रेंट लगेगा 15 लाख रुपए साल भर का, उसके अलावा मैन पावर कॉस्ट लगेगा, बोले 80 लोग लगेंगे और 10 घंटे काम होगा, 80% 10 घंटे काम होगा और एक घंटे का 400 रुपये, तो 80 इंटू दस इंटू चार सौ, और एक कितने दिन, एक दिन में 10 घंटे, ये लिखा 365 डे काम होगा इंटू तीन सौ पैंसठ, तो one one six eight zero zero ऐसा कुछ कर। इसके अलावा एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट है 12 लाख, और ये है तो पता लग गया ना सर कॉस्ट, पर कॉस्ट से नहीं होगा, कॉस्ट के अलावा टैक्स वैक्स का भी सब जोड़ना है ना। इस सॉफ्टवेयर को बनाने में ये भी लगेगा, ये भी लगेगा, ये भी लगेगा, टैक्स भी लगेगा, सब जोड़ के बताइए, और वो सब जोड़ के डॉलर ट्वेल्व मिलियन से कम नहीं होगा। तो सर टैक्स कैसे निकालेंगे, बस टैक्स निकालते हैं ना यार। हम बोलेंगे इंडियन, अ, गवर्नमेंट बताओ कितना, मान लो ये जो सॉफ्टवेयर है इसका सेलिंग प्राइस आप नोशनल बताओ क्या, बोले 10 मिलियन, चलो उसके हिसाब से टैक्स लोगे ना, चलो देखते टैक्स कितना लगेगा। तो बोले ठीक है। अब हम सिर्फ और सिर्फ ये काम क्यों कर रहे हैं, टैक्स का अमाउंट। तो सर 10 मिलियन मतलब 100 लैक्स 48 के हिसाब से इतना का आ गया सेल्स, और ये हो गया कॉस्ट, तो ये आ गया प्रॉफिट बिफोर टैक्स, 30% टैक्स, तो ये आ गया प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। यहाँ तक ठीक है। अब दिक्कत ये है इसमें विथ होल्डिंग टैक्स आए, और विथ होल्डिंग टैक्स का मतलब यहाँ ये लिया गया कि जो बचाया प्रॉफिट, इसको तो ले जाओगे ना आप अपने घर, बोले हाँ, तो जो आप ले जाओगे प्रॉफिट उस पे विथ होल्डिंग टैक्स लगेगा 10%। ये एजम्पशन, जो प्रॉफिट जब हमारे यहाँ से, क्योंकि ये फॉरेन करेंसी हमारे यहाँ से बाहर जाएगा तो उस पर टैक्स लगेगा 10%, ये ऐसा मानना पड़ेगा। तो मतलब आपने पीएटी पे टैक्स लगाया, यस, जो प्रॉफिट रिपेट्रिएटेड होगा। तो सर टोटल कॉस्ट क्या लगा, ये एक टोटल कॉस्ट आ गया और ये आ गया और ये आ गया, इन तीनों को मैं ऐड कर दूं तो ये आ गया मेरा टोटल कॉस्ट।
और डिवाइडेड बाय 48 से कर दिया तो ये आ गया मेरा सॉफ्टवेयर बनाने का कॉस्ट कितना मिलियंस, ठीक है 12 मिलियन से कम है। सर वहाँ का टैक्स, वहाँ का छोड़ो ना यार, 12 मिलियन है सेलिंग प्राइस और इतना है तो भाई ठीक है कर लो प्रोजेक्ट। अच्छा है क्वेश्चन ये अच्छा था, बस समझने का खेल है, एक बार समझ में आ जाएगा तो दिक्कतें खत्म हो जाए। अच्छा क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर 12 बस खत्म ही होने वाला, कुछ है नहीं। क्वेश्चन नंबर 12 पढ़े एक बार, अच्छा क्वेश्चन है। एक्चुअली अभी कैपिटल बजटिंग आया ना, कैपिटल बजटिंग में एक टॉपिक आया है सिनेरियो एनालिसिस। उस सिनेरियो एनालिसिस से रिलेटेड क्वेश्चन था। अलग अलग सिनेरियो से आप कैश फ्लो निकालते थे, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो एक्सपेक्टेड कैश फ्लो आ जाएगा, वही वाला है। एक बार दिक्कत है और उस दिक्कत को याद ही कर लो तो बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट नहीं है। मैं जस्टिफिकेशन के लिए कुछ भी बोलूँगा, जैसे मैंने वो लेदर वाले में बोला था, नहीं चलेगा, रट्टा मारना पड़ेगा। चलो देखिए कि क्वेश्चन में, यस तो बोल रहे सर प्लांट लगाना है हमको, ठीक। बोले सर वन मिलियन यूनिट्स हम बनाएँगे, अच्छा भाई, और डॉलर टेन का बेचेंगे। आओ कहाँ के हो, नहीं मालूम, कोई बात नहीं, डॉलर टेन का बेचेंगे। बोले अभी exchange rate, current rate of exchange dollar cost of local, अभी के एक्सचेंज रेट के हिसाब से जो चल रहा है उसके हिसाब से कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है डॉलर सिक्स पर यूनिट। अभी जो एक्सचेंज रेट है उसके हिसाब से एक यूनिट बनाने का कॉस्ट है डॉलर सिक्स और बेचना कितने में है डॉलर टेन, मतलब फोर डॉलर का एक यूनिट पे फायदा है और वन मिलियन यूनिट से, तो हिसाब किताब कर लेंगे। पर बोले हमें ऐसा लग रहा है कि डॉलर दस परसेंट से डिक्लाइन हो सकता है और फिफ्टीन परसेंट से भी डिक्लाइन हो सकता है। ये भगवान, और खुल के बोलेगा आगे। The change in local cost of production and probability from the expected current level will be as follows. अब बोला है तो देखो हमें क्या लग रहा है, हमें ये लग रहा है कि डॉलर में कोई चेंज नहीं हो, इस बात की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट फोर। तो ठीक है, फिर तो अगर कोई कैश फ्लो बोलेगा तो टेन माइनस सिक्स कर लेंगे, बात खत्म, इंटू पॉइंट देख लेंगे। फिर बोले सुनो, हमें ऐसा लग रहा है कि डॉलर टेन परसेंट से डिस्काउंट कम हो जाएगा, डिक्लाइन हो जाएगा, उसकी वजह से, बोले उसकी वजह से जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो कम हो जाएगा। मतलब बोले जो पहले सिक्स था ना, तो सिक्स में से पॉइंट थ्री कम, बोले फिर cost of production five point seven हो जाएगा। तो सर मतलब उस हिसाब से ten minus five point seven कर लेंगे, यस। और इस बात की प्रोबेबिलिटी कितनी है, पॉइंट फोर।
सर और अगर डॉलर डिक्लाइन होगा ना पंद्रह परसेंट से, तो जो हमारा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है उसमें पॉइंट वन फाइव और कम कर देना per unit, five point seven minus one point one five, तो फिर बोले cost of production per unit five point five five हो जाए। मतलब ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, और प्रोबेबिलिटी दिया हुआ है, ठीक। तो plant current level of rate of exchange will depreciation, current rate of exchange, current rate of exchange के हिसाब से डेप्रिसिएशन जो है वो है अभी वन मिलियन, डेप्रिसिएशन वन मिलियन, ठीक है। डेप्रिसिएशन सी एफ ए टी निकालने के काम आता है। टैक्स का रेट है थर्टी परसेंट। सबसे पहले एनुअल सी एफ ए टी निकालना है under all the three different scenario, अलग अलग सिनारियो से। इस सिनारियो से सी एफ ए टी क्या होगा, इस सिनारियो से सी एफ ए टी क्या होगा, इस सिनारियो से सी एफ ए टी क्या होगा, निकल जाएगा। फिर एक्सपेक्टेड सी एफ ए टी निकालना, जब तीन सी एफ ए टी निकलेगा तो उसको प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर देना, तो एक्सपेक्टेड सी एफ ए टी निकल जाएगा। और फिर बोला पॉइंट नंबर थ्री, मान लो यार हम 25 मिलियन इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, 25 मिलियन, 25 मिलियंस, मतलब कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट हो गया, और डिस्काउंटिंग रेट है 11%, और जो आप सी एफ ए टी निकाल रहे हो पॉइंट नंबर टू में, मतलब एक्सपेक्टेड सी एफ ए टी के बेसिस पर बताइए, और ये जो है वो तीन परसेंट से परपेचुअल ग्रो होगा, मतलब हमको present value of cash flow निकालना पड़ेगा। सी एफ ए टी निकलेगा expected divided by K E minus G, ऐसा कुछ करते थे ना, वही काम करेंगे, आंसर निकल। तो सबसे पहले क्या निकालते, सी एफ ए टी अलग अलग सिनारियो। सेल्स मालूम है और वो तो दस के हिसाब से ही है, ये तो पूरा एक जैसा आएगा। कॉस्ट प्रोडक्शन वन मिलियन है, one million into six, one million into five point seven, one million into five point five, तो इस हिसाब से सी एफ बी टी आ गया। इस क्वेश्चन में बस एक दिक्कत है कि डेप्रिसिएशन में उन्होंने दस लाख दस लाख दस लाख लेना था, पर जिस रेट से, यही याद करने वाली बात है, जिस रेट से डॉलर डिक्लाइन हो रहा है, जिस रेट से डॉलर डिक्लाइन हो रहा है उसी रेट से डेप्रिसिएशन भी उसने डिक्लाइन किया है। तो लॉजिक लॉजिक बहुत सारा दे सकता हूँ, सब इरेलीवेंट, जस्टिफिकेशन के लिए कुछ भी मैं बोलूँगा सेंस नहीं है, ठीक। तो रट्टा रट लेना कि डेप्रिसिएशन यहाँ दस दस परसेंट से कम कर देना, यहाँ दस परसेंट से कम होगा, यहाँ फिफ्टीन परसेंट से कम होगा, यहाँ से फिफ्टीन परसेंट। सब समझ रहे हो ना? हाँ सर समझ गए। रटना है तो फिर तो समझाने वाली बात ही नहीं। यहाँ दस परसेंट कम होगा, यहाँ फिफ्टीन परसेंट, ठीक है। थोड़ा सा ब्रेक हो गया था, यहाँ दस परसेंट कम कर देना, वहाँ फिफ्टीन परसेंट कम।
पीबीटी आ गया, फिर टैक्स, फिर सीएफएटी आ गया। ये निकला एक्सपेक्टेड सीएफएटी अलग अलग, नहीं ये सीएफएटी निकला अलग अलग सिनारियो से, और फिर प्रोबेबिलिटी को मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया मेरा एक्सपेक्टेड सी ठीक। अब क्या हमें परपेचुअल है? यस, तो के ई माइनस जी करना पड़ेगा। एक दिक्कत है सर, ये तो एक्सपेक्टेड है ना यार, तो इसमें ग्रोथ क्यों ऐड होगा? ग्रोथ ऐड होना ही नहीं चाहिए था, एक गलती है, ग्रोथ ऐड नहीं होना चाहिए था। ये डी जीरो थोड़ी ना, ये तो डी वन है, पर पता नहीं सर इसे भी रटना पड़ेगा कि हाँ जी प्लीज ग्रोथ ऐड कर देना और आंसर आ जाएगा एन। तो दो चीज़ें लॉजिकली नहीं लग रही है मुझको, एक तो गलत ही है ये वाला, पर आपको ऐसे ही करना, और दूसरा डेप्रिसिएशन। तो यही था मेरा इंटरनेशनल कैपिटल बजटिंग। अब इसमें और एक चीज़ आती है एडीआर जीडीआर, एक ही क्वेश्चन करवा देता हूँ क्योंकि सारे क्वेश्चन एक जैसे हैं, एडीआर जीडीआर वगैरह। चलो एक ही क्वेश्चन करवाऊंगा, ठीक है। यस, तो अब सुनो सवाल क्या है, क्या है ये एडीआर जीडीआर? बहुत सारा डिटेल तो समझा ही नहीं सकता, टाइम ही नहीं है, तो काम की चीज़, काम की चीज़ है कि यार अगर रिलायंस को पैसों की ज़रूरत है, फंडिंग, तो एक ऑप्शन है कि वो यहाँ से इक्विटी फंडिंग सर इंडिया से कर सकता है, और अगर वो यूएस से डॉलर में पैसा चाहता है, डॉलर उठाना, तो कहाँ से उठाए? क्या रिलायंस के शेयर्स यूएस में भी लिस्टेड हो गए वहाँ के स्टॉक एक्सचेंज में? यस, हाँ, वहाँ भी लिस्टेड है। It means stock exchange, New York stock exchange, यहाँ भी शेयर्स लिस्टेड है मान लो रिलायंस के। अगर रिलायंस यहाँ से फंडिंग करता है, यहाँ से पैसे उठा, तो बदले में जो इश्यू करना है उसको ये लोग शेयर्स नहीं बोलते, ये बोलते डिपॉजिटरी रिसिप्ट। बहुत सारे, बहुत सारी बातें नहीं कर सकता, प्रोसेस नहीं करवा सकता, इसको बोला जाता अमेरिकन डिपॉजिटरी। सर अमेरिका से तो छोड़ो, अगर हमको यूके से उठाना है पैसा तो वहां से भी फंडिंग किया जा सकता, लेकिन उसको अब यूएस के अलावा कहीं से भी पैसा उठाऊंगा तो अब जो है मैं एडीआर इश्यू नहीं करूंगा, मैं क्या इश्यू करूंगा, मैं इश्यू करूंगा जीडीआर। ठीक, बहुत कम समय में समझाने की कोशिश। ठीक है सर, बात समझ में आ। अब फंडिंग कितना करना है, मान लो हमको डॉलर फाइव हंड्रेड मिलियन की फंडिंग चाहिए, तो सर उसके लिए भी तो खर्चे वर्चे लगते होंगे ना, ट्रांजैक्शन कॉस्ट, प्रोसेसिंग फीस या फिर अंडरराइटिंग, वहाँ लगता तो है। और मान लो फ्लोटेशन कॉस्ट है टू परसेंट।
और मुझे नेट इतना चाहिए, नेट, तो फिर यार मुझे एडीआर 500 मिलियन का नहीं, इससे ज़्यादा का इश्यू करना पड़ेगा, इश्यू साइज ज़्यादा होगा। इट मीन्स मुझे ग्रॉसअप करना पड़ेगा, 500 डिवाइडेड बाय 0.98 करूँगा। क्यों करूँगा, तो ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर पाऊँगा। तो मुझे ज़्यादा की फंड, ज़्यादा का इश्यू करना पड़ेगा, तब 2% कटने के बाद मुझे 500 मिल जाएगा। यहाँ तक ठीक। पहला क्वेश्चन यही आता है कि हम कितने का अरेंज करेंगे। ठीक है सर, अब वो और बताए और पूछता number of ADR to be issue, वो कैसे निकलेगा मैं समझाने की कोशिश। तो रिलायंस के शेयर का प्राइस क्या है भाई? 400। ठीक है sir, face value 100, face value का अभी मैं यहाँ यूज नहीं करूँगा। तो रिलायंस के शेयर का प्राइस है 400, और जनरली आपको क्या लगता होगा कि शेयर्स किस पे इश्यू होते हैं sir? Market price, market price नहीं, उससे थोड़ा सा कम। अगर मार्केट प्राइस पर ही शेयर इश्यू हो जाते हैं या मार्केट प्राइस पे ही मैं शेयर इश्यू करता तो लोग मार्केट से ही खरीद लेंगे भाई, क्यों मुझसे खरीदेंगे? तो स-, सब्सक्रिप्शन करवाना है ना तो आपको थोड़े से कम में इश्यू करना। तो मान लो डिस्काउंट कितना है 10%, और एक जीडीआर में मान लो 3 शेयर्स होते हैं, एडीआर लिख सकते हो, ठीक, एडीआर जीडीआर अभी एक ही समझो, एक जीडीआर में 3 शेयर, तो एक जीडीआर का इश्यू प्राइस निकल सकता है। हाँ सर, एक जीडीआर का इश्यू प्राइस बोल रहा हूं मैं, ये नहीं बोल रहा हूं कि नेट कितना मिलेगा, इश्यू प्राइस। ठीक है सर, देखो सर 400 रुपए का हो गया एक शेयर और 10% डिस्काउंट पर, मतलब 90% इश्यू प्राइस हो गया, और इंटू 3 कर देंगे तो एक जीडीआर का प्राइस रुपीस में आ गया, इश्यू प्राइस 1080, और एक्सचेंज रेट कोई बता दे, एक्सचेंज रेट है 80 रुपए, तो एक जीडीआर का डॉलर में, और डॉलर में ही है मुझे से 13.50। ठीक। अब टोटल मुझे कितने जीडीआर इश्यू करने हैं सर? मुझे करने हैं इतने रु-, इतने मिलियंस के जीडीआर इश्यू, इतने मिलियंस, और एक जीडीआर का इश्यू प्राइस क्या 30, तो क्या number of GDR to be issued निकल जाएगा? यस सर, इजीली, बस यही कुछ आता है। कॉस्ट ऑफ जीडीआर पूछेगा तो वो मैं समझा दूँगा। तो टोटल वैसे तो क्लास में 2 क्वेश्चन करवाए थे, ये तो रिपीट ही हो गया, इस पे मैं मुद्दे पे बात नहीं करूँगा। इस मुद्दे पे क्वेश्चन नंबर 14 करवा रहा हूँ, ये लास्ट क्वेश्चन है हमारे रिवीजन क्लास। और मेरे ख्याल से इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट और 3 बहुत बड़े बड़े क्वेश्चन हैं, प्लीज मत करना, टाइम ही नहीं है आपके पास। बड़े यस सर, और खत्म करें क्लास को। देखा, Raghu limited is interested in expanding its operation and planning to install manufacturing plant. कहाँ लगाना चाहते हैं? यूएस। और यूएस में कितने चाहिए? 8.82 मिलियंस डॉलर फंडिंग चाहिए, 8.82 मिलियंस, और वो भी नेट, सब खर्च वर्च काटने के बाद।
और जीडीआर जो है वो इश्यू किया करने का सोचे सर एडीआर इश्यू होना चाहिए ना बेटे, ज़्यादा हमें नॉलेज नहीं चाहिए, जीडीआर एडीआर एक ही। फ्लोटेशन कॉस्ट है टू परसेंट, तो अगर मुझसे बोले कि बताओ इश्यू साइज कितना, तो सर ऐसा कैलकुलेटर उठाएँगे हम लोग, eight point eight two divided by point nine eight, तो सर नाइन मिलियन का हमको इश्यू साइज, हमें नाइन मिलियन के जीडीआर इश्यू करना पड़ेगा, यहाँ तक तो ठीक। सर शेयर का प्राइस कितना था जब तीन सौ साठ, और एक जीडीआर में दो शेयर्स और दस परसेंट डिस्काउंट पे और सेवेंटी टू, और डिविडेंड के विषय में बोला है बात करें। सबसे पहले जो पूछता वो लिख पूछता number of GDR to be issued, पहले वो काम कर लें, number of GDR to be issued. Sir इतना जीडीआर चाहिए, इतना पैसा चाहिए हमको, इतने के पैसा तो नेट ये मिलेगा, इतने के हमको जीडीआर इश्यू करना पड़ेगा। अब एक जीडीआर का प्राइस कितना, issue price, issue price sir three sixty एक शेयर, और डिस्काउंट काटने के बाद नाइन्टी परसेंट इश्यू प्राइस हो गए, और एक शेयर में कितना, एक जीडीआर में दो शेयर्स, तो सर सिक्स फोर्टी एट हो गए। ये जीडीआर का प्राइस किसमें निकला, रुपीस में, और एक्सचेंज रेट सेवेंटी टू है, तो एक GDR is equal to dollar nine, तो number of GDR to be issued आ गया वन मिलियन। तो कोई दिक्कत की बात है क्या सर? दूसरा क्या पूछ रहा, दूसरा पूछ रहा कॉस्ट ऑफ जीडीआर। जैसे केई होता था ना, वैसे कॉस्ट ऑफ जीडीआर, और केई का फॉर्मूला पता है क्या आपको? Yes sir, D one divided by P zero plus G, बस ये तीन चीज लिखना है। अच्छा सर, बस यहाँ जो लिखना वो जीडीआर का लिखना कि यार जीडीआर पर कितना डिविडेंड मिलेगा। देखते हैं कहीं ना कहीं दे एक्सपेक्टेड डिविडेंड दिया है ट्वेंटी परसेंट, और डिविडेंड किस पे होगा, कभी भी फेस वैल्यू पर, और फेस वैल्यू कितना, hundred, hundred into twenty percent, तो बताओ कितना आ गया सर, बीस रुपए। पर ये आ गया डिविडेंड पर शेयर, मुझे चाहिए डिविडेंड पर जीडीआर, तो इंटू टू कर देंगे तो आंसर कितना आ जाएगा, फोर्टी रुपीज। फोर्टी रुपीज क्या आ गया डी वन। सर इसको डॉलर में कन्वर्ट करना चाहिए ना, कर लेना अगर आपका दिल करेगा तो, आंसर एक ही तो बात है, ऊपर भी डॉलर में नीचे भी, अगर इसको भी डॉलर में कन्वर्ट करोगे तो डिवाइड ही तो करोगे, तो मत करो ना यार डिवाइड। मैं क्या कहना चाहता हूँ यार, इसको भी डिवाइड करोगे किससे, सेवेंटी टू से, इसको भी डिवाइड किससे करोगे, सेवेंटी टू से, मत कीजिए, क्या फर्क पड़ा। ठीक है सर। और कभी भी पी जीरो का मतलब होता क्या, सी ए इंटर में पढ़ाया होगा सर ने कि सर जब भी के ई निकालते हैं हम नेट लिखते, सब कुछ खर्च काटने के बाद हमारे जेब में कितना है, तो इश्यू प्राइस भले ही हमारा 648 है, पर 648 नहीं आएगा भाई, फ्लोटेशन कॉस्ट कटने के बाद मिलेगा। इश्यू प्राइस में से फ्लोटेशन कॉस्ट माइनस करोगे तो जो आएगा वो आएगा नेट प्रोसीड्स, इसलिए यहाँ मैंने इंटू नाइनटी एट परसेंट के दो परसेंट काटने के पी जीरो का मतलब नेट प्रोसीड। अब काम हो जाएगा आराम से।
Forty divided by six thirty five plus growth rate दिया तो आंसर आ गया eighteen point three zero. This is cost of GDR. जैसे के ही होता है यार, फंडिंग का मेरा कॉस्ट कितना पड़ा, मैं यूएस से पैसे उठा रहा हूँ तो मेरा कॉस्ट कितना पड़ा, eighteen point three zero percent. Point number one हो गया। पॉइंट नंबर टू में क्या मांग रहा है सर? बोल रहा है कि यूएस बैंक से हमें लोन मिल सकता उतने ही अमाउंट का, और किस रेट पे मिल सकता है, बारह परसेंट पे। तो क्या करना चाहिए? इक्विटी में एक बात समझ लेना, कंपैरिजन हो ही नहीं सकता। आप इक्विटी का डेट से कैसे कंपैरिजन? ये जो फंडिंग किया है, ये जो इंटरेस्ट आ रहा है, ये इक्विटी पे आया और ये देना जरूरी नहीं होता है। और यहाँ, यहाँ तो चाहे आपको प्रॉफिट हो ना हो, आपको ट्वेल्व परसेंट देना ही पड़ेगा। सर प्लीज़ नॉलेज नहीं चाहिए, रिवाइज कराओ, ख़त्म करो, यस काम की बात। भाई उधर कितना है, एटीन, अगर मैं इक्विटी से फंडिंग कर रहा हूँ तो अठारह परसेंट ब्याज, ब्याज ही बोल दो, अब क्या बोलूँगा, इंटरेस्ट। और यहाँ कितना है, बारह परसेंट, ट्वेल्व परसेंट। तो सर बैंक से उठाओ ना यार, ठीक, बैंक वाला सस्ता। और बोल रहा है कि कितने की बचत हो जाएगी अगर हम, तो बैंक से कितने की बचत हो जाएगी, सिक्स पॉइंट थ्री जीरो। तो ऑलमोस्ट कोशिश ये रही, इसमें भी पूरे ही क्वेश्चन मैंने कवर किया। अगला चैप्टर जो होगा वो म्यूचुअल फंड का होगा, आज ही आ जाएगा या फिर मोस्ट प्रोबेबली कल तक आ जाएगा, खत्म। उसके बाद कोई रिवीजन नहीं। उसके बाद जब म्यूचुअल फंड आएगा उसी टाइम में टेस्ट का भी अनाउंसमेंट करूंगा। सर लेट नहीं होगा, एक दिन और रुक जाओगे तो क्या हो जाएगा। Thank you so much, bye bye.